नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने वाले हैं इस वीडियो में ACCOUNTANCY RELATED BEST QUESTION। ये सभी क्वेश्चन आपके आने वाले UPRVUNL लेखा लिपिक एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसा कि आप सभी को पता चल गया होगा, ACCOUNTANCY and general book keeping से टोटल 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपको मैंने सिलेबस प्रोवाइड कर दिया है, अभी तक आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा वीडियो को, जिससे आपको पता चल जाएगा कि एग्जाम में कौन-कौन से टॉपिक पूछे जाने वाले हैं और उन्हीं टॉपिक के हिसाब से आपको हम यहाँ पर तैयारी करवाएंगे। तो मैंने पहला टॉपिक उठाया है रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट्स। ठीक है, रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट है, तो यहाँ से आपको हम इसका MCQ प्रोवाइड करेंगे और इनमें से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो पिछले परीक्षाओं में रिपीट हो चुके हैं, पूछे जा चुके हैं और आगे आने वाली परीक्षाओं में भी पूछे जाने की उम्मीद है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। आज का पहला question, which of the following is an example of non profit organisation. निम्नलिखित में से कौन गैर लाभकारी संगठन का एक उदाहरण है? दोस्तों आपको बताना चाहेंगे ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। Option A insurance companies, option B corporations, option C public hospitals, option D audit firms. चलिए जल्दी से आंसर कमेंट करके बताइए अगर आपको आंसर पता है तो। यहां आपको बताना है इनमें से कौन लाभकारी गैर लाभकारी संगठन का एक उदाहरण है। तो दोस्तों यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन सी पब्लिक हॉस्पिटल्स। ठीक है, पब्लिक हॉस्पिटल यहां पर क्या हो जाएगा? गैर लाभकारी संगठन, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। Second question, the receipt and payment account of a non profit organisation is a. एक गैर लाभकारी संगठन का प्राप्ति और भुगतान खाता है। Nominal account, financial account, income statement account, real account. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अगर आप COMMERCE के स्टूडेंट हैं तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट करके बताइए और आपको पता भी होना चाहिए। एक गैर लाभकारी संगठन का प्राप्ति और भुगतान खाता है, कौन सा खाता होता है? ऑप्शन डी रियल अकाउंट। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन डी यहां पर सही हो जाएगा, रियल अकाउंट। आप लोग सही करके आइएगा एग्जाम में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको हम ये सारी पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे अपने टेलीग्राम चैनल पर, तो चैनल तो टेलीग्राम से भी हमारे जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको हम दे देंगे अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहां पर आपको एग्जाम के पहले ये सभी पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी, आप फ्री में वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 पढ़िए और इसका आंसर कमेंट करके बताइए। Which of the following statement is, is not true for receipt and payment account.
प्राप्ति और भुगतान खाते के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आइए देखते हैं। Option A, it is a summary of the cash book, यह रोकड़ बही का सारांश है। Option B, depreciation is not show in it, मूल्यह्रास इनमें नहीं दिखाया गया है। Option C, it records receipt and payment of revenue nature only, यह केवल राजस्व प्रकृति की प्राप्ति और भुगतान को रिकॉर्ड करता है। Option D, the receipt and payment made related to current proceeding और सक्सीडिंग अकाउंटिंग पीरियड्स, वर्तमान कार्यवाही या अनुवर्ती लेखा अवधि से संबंधित रसीद और भुगतान। यहाँ पूछा जा रहा है प्राप्ति और भुगतान खाते के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो यहाँ पर आपको चलिए सही आंसर बता देते हैं जल्दी से। ऑप्शन सी, ये कथन सही नहीं है, बाकी आपका ए, बी और डी सही है। ठीक है, सी वाला आपका कथन सही नहीं है। It records receipt and payment of revenue nature only. ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। वीडियो को शेयर करते रहिएगा, धड़ाधड़ शेयर करते रहिए वीडियो को और धड़ाधड़ लाइक भी करते रहिए। ठीक है, जल्दी से जल्दी हम लोग कवर करेंगे अपने पूरे सिलेबस को। Question number four, receipt and payments account makes no difference between, रसीद और भुगतान खाते के बीच कोई फर्क नहीं पड़ता। Current year and previous year, capital receipt and capital payment, revenue receipt and revenue payments या ऑल ऑफ the above. रसीद और भुगतान खाते के बीच कोई फर्क नहीं पड़ता। सही आंसर ऑप्शन डी, इनमें से सभी, ए बी सी ये सभी सही हैं, all of the above answer होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? Receipt and payments account is a summary of, प्राप्ति और भुगतान खाता का सारांश है। Income and expenses, cash receipt and payments, balances of assets and liabilities, debit and credit balance of ledger account. जल्दी से इसका आंसर कमेंट करके बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताइए। प्राप्त और भुगतान खाता का सारांश है। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। अभी मैंने आपको बताया ना, कैश रिसीप्ट एंड पेमेंट्स, ठीक है ना, कैश रिसीप्ट और पेमेंट्स इसमें दिखाया जाता है। Question number six, which of the following is a revenue receipt, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्व प्राप्ति है? Donation for tournament, subscription, government है ना, गवर्नमेंट ग्रांट या ऑल ऑफ the above. यहां बात हो रही है इनमें से कौन सी राजस्व प्राप्ति है, रेवेन्यू रिसिप्ट।
यहाँ पर सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए। वीडियो रोक करके क्वेश्चन नोट करते रहिएगा, एक एक क्वेश्चन। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे, seven number, what basis receipt and payment account is made? रसीद और भुगतान खाता किस आधार पर बनाया जाता है? Cash basis, accrual basis, both A and B, all of the above. अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आप अगर UPRVUNL और UPPCL की तैयारी करना चाहते हैं, बेस्ट तैयारी, तो आप हमारे साथ जुड़ जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिएगा। हमारी वीडियो जब भी अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। यहाँ पर आपको हिंदी, इंग्लिश, मैथ, ठीक है, ये सभी तैयारी कराई जाती है। कंप्यूटर, ACCOUNTANCY, ठीक है, ये सभी यहाँ पर तैयारी कराई जाती है। आप हमारे सभी वीडियोस को देख लीजिए ताकि आपको पता भी चल जाएगा। तो सेवन का सही आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए, कैश बेसिस। रसीद और भुगतान खाता किस आधार पर बनाया जाता है? कैश बेसिस, ठीक है, कैश बेस्ड, ठीक है, रोकड़ के बेस्ड पर बनाया जाता है। अगला question eight, donations received for special purpose should be. विशेष प्रयोजन के लिए प्राप्त दान होना चाहिए। Credit to a separate fund account and show in the balance sheet. एक अलग फंड खाते में जमा किया गया और बैलेंस शीट में दिखाया गया। Option B, treated as revenue, राजस्व के रूप में माना जाता है। Option C, treated as revenue and less the amount is large. और last option none of the above. Donation received for special purpose should be. देखिए डोनेशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम में, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ऐसे ही क्वेश्चन आपको हम सभी वीडियोस में बताएंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो एट का सही आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए वाला, ए सही हो जाएगा, credit to a separate fund account and show in the balance sheet. जल्दी से जल्दी हम लोग अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं अपने। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नाइन क्या कह रहा है? Income and expenditure account show, आय और व्यय खाते से पता चलता है। क्या पता चलता है दोस्तों? Capital account, cash in hand, both A and B, surplus और डेफिशिएंसी। तो सही आंसर ऑप्शन डी, सरप्लस और deficiency. Income and expenditure account shows surplus और डेफिशिएंसी। ओके, और आज का लास्ट क्वेश्चन इस पीडीएफ का, ये पार्ट वन था। ऐसे ही आपको बहुत सारे पीडीएफ प्रोवाइड किए जाएंगे।
If a general donation of huge amount is received by a school, that donation is treated as. यदि किसी विद्यालय को सामान्य राशि का सामान्य दान प्राप्त होता है तो वह दान क्या माना जाता है? कौन सा दान होता है? Capital receipt, revenue receipt, earn income, assets. क्या होगा यहाँ पर सही आंसर? जल्दी से कमेंट करिए, लास्ट क्वेश्चन है। अगर आपको बेस्ट तैयारी करना है तो कमेंट भी किया करिए क्वेश्चन, ठीक है, साथ ही साथ। सही आंसर ऑप्शन ए। जितने बच्चों ने ऑप्शन ए बताया था कैपिटल रिसिप्ट, उनका आंसर बिल्कुल सही है, वेरी गुड। ठीक है, कैपिटल रिसिप्ट यहाँ पर सही हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसी तैयारी करने के लिए। आपको अभी ये स्टार्टिंग है, बहुत सारे पीडीएफ प्रोवाइड किए जाएंगे, हमारे पास हज़ारों लाखों क्वेश्चन है ACCOUNTANCY से रिलेटेड, ठीक है, और ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको बताएंगे कि उससे बाहर आपको आना ही नहीं है एग्जाम में। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ, एक और टॉपिक के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।